हेलो फ्रेंट्स कैसे आप सब लोग वेलकम बेक टो रियाज अमेजिंग वर्ल एंड टुड़ेज व्लोग तो आज मैं सोच रहे हूं कि अपने पूरे रूम का मेक और करों अब मेरा जो सुबह का रूटीन है वो हो गया मेरी आज की पढ़ाई हो गई सुबह की और मैंने व् कि यहां से स्टार्ट करता है एंड हमने जस्ट थोड़ी दियर पहले लंच किया एंड नाव लेट्स स्टार्ट तो आज नहीं मैंना सबसे पहले ग्राणपा को कहा कि यहां पर एक होल करके दे वह अच्छली आज सुबही प्री थे तो मैंने सुचा कि सुबही होल कर वा ल अब मुमा उपर आया ही रहे थे तो मैंने सुचा कि मुमा को बोलू कि स्टोरेज केबिनेट थोड़ी है तो यहां से यहां तक रखे दे विकोज वो बाहर है तो बाहर से अंदर रखे दे तो मुमा ने रखे दी कि स्टोरेज केबिनेट यहां पर अच्छे लगेगी के नहीं लगेगी पहले यहां पर चोटा सा पिंक टेबल था अब वो मैं सुच रहे हम यहां पर ना रख हूँ तो यह स्पेस न मुझे थोड़ी सी खाली लग रहे थी तो मैंने सुचा क्यों ना स्टोरेज केबिनेट को यहां पर लाया जाए अब इसके अंदर सारा मेरा क्राफ डियाइवाई पेंटिंग ड्रॉइंग ब्ला ब्ला बागेर का सामान है तो देखते हैं इसको अभी मैं यह सब चीजें यहां पर लेके बैठी हूँ अब मुझे यह तो माइंड में आइडिया है कि मैं इन सब 1500 हमने ली ह्या चोटी यह जोड़ी साथ उसे थोड़ी बड़ी यह जो बड़ी है वह वह सब सेस्क्रीच यह नियुकिंग ड्रॉमे कर लेती है लिए यह में में को मो मों सब ब्रॉम चुन कर लेती है बट अनफॉचनेटली पुछले 4-5 मन्द से में डियाई कर ही नहीं पा रही थी विकॉज ऑफ शिफ्टिंग तो हम शिफ्ट हो रहे थे तो मैंने सचा कि कल मैंने कैसे स्कूल सप्लाइज डियाईवाई किया था आज मैं रूम ट्रांसफोर्मेशन के रिलेटेड रूम मेकवर के रिलेटेड बहुत सारा डियाईवाई करूँ जैसे कल मैंने किया था सबसे पहले मैं वो कर रही हूँ जो करने का मुझे बहुत ही मन था और वो मुझे सबसे पहले करना था वो है DIY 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 एक्छली यह न मैं एक frame type बना रहे हूँ जिसमें मैं अंदर लिखूंगी motivational and inspirational quotes एक्छली यह जो मैं lines कर रहे हूँ न वो थोड़ी ज्यादा time consuming है वाकि यह DIY बन जाएगा फिर तो इतना must लगेगा सारे DIYs वैसे मुझे क्या लगता है कि रूम में न कोई motivational and inspirational course तो होने चाहिए जो उठकर हम देखे और हमें inspirational and motivation मिले यहां पर मैंने tube colors यूज किये है और यह मैंने white color से लिखाया है तो थोड़ा light पढ़ रहा है तो मैंने इसके दो layers किये है वैसे जो पूरा room transform हो जाएगा न उसके बाद मैं एक बहुत यह अच्छी real बनाऊंगी जो आज जाएगी Instagram अकाउंट पर उसका name है Riaz Amazing World तो आप मुझे follow कर सकते हो and वो real भी देख सकते हो वो मतलब बहुत यह अच्छी real बनेगी मेरा first painting complete हो गया है और मैं यह second वाला painting कर रही हूँ उसमें न मैंने इस तरह से एकदम gradient वाली नहीं बट इस तरह से effect दी है और इसमें मुझे लगा कि brush pens में करूँ बट मैंने पूरा लिख लिया फिर इस तरह से spread हो गया तो मुझे लगा कि नहीं मैंने वो paint वाले से लिखा होता तो ज्यादा अच्छा रहता black और इसमें यह जो मैंने background किया है न वो watercolor cake से किया है और मैंने coat लिखा न उसके बाद मुझे लगा कि यह नीचे और उपर वाली space थोड़ी सी खाली खाली लग रही है तो आप अगर same to same ऐसा बनाओ न तो क्या काना कि थोड़ा उपर से लिखना start करना और handwriting थोड़े बड़े रखना मतलब मैंने जब लिखना start किया न एक दो words लिखे फिर मुझे लगा कि ओ यह तो थोड़े ज्यादा ही small handwriting होग है बट फिर किया मुझे तो वही handwriting में लिखना पड़ा बट आप ऐसा mistake मत करना और अब मैं कर रही हूँ तीसरा drawing जिसके लिए मैं light green, dark blue and white color को mix किया है यह वाला Turkish color बनाने के लिए तो मुझे थोड़ा light में Turkish लिए था इसलिए वरना हम light green और dark blue को mix कर दे तो भी Turkish color ही बन जाता अरे हाँ बात बात में मैं आपको एक चीज़त बताना भूली गई यह जो मैं sheet use कर रही हूँ न वो specially watercolor के लिए ही है इसकी border बसे हम sketch pen से भी कर सकता है बट मुझे से कुछ thick जैसे border चाहिए थी तो मुझे stationary में यह वाला अच्छा दिख गया तो मैंने यह वाला black ले लिया और उससे border की अब वो थोड़ा चोड़ा पड़ रहा था तो मैंने इस तरह से दो strips cut करके लगाई और इसको चिपकाने के लिए मैं use कर रही हूँ फैवी बॉन यह आ रही वाई है यह भी इस तरह से DIY ही है आप सोच रहोगे मैंने उल्टा क्यों किया उल्टा इसलिए किया बिकॉस मैंने पेज की पीछे वाले साइड किया यह अगे वाले साइड है सो अब मैं इसे कर लेती हूँ cut one two and three so यह हो गया cut वाव तो मैंने यह तिन पेंटिंग्स तो बना लिये है अब मैं सोच रही हूँ कि बेडशीट चेंज कर लो फिर मेरा यह प्लान है कि मैं कुछ फैरी लाइट से सालाइटिंग वाला डेकॉरेशन भी करो तन यह है बेडशीट अब मैं बेडशीट भी अफकॉर्स चेंज ही करने जो यह आराई वाई यह आलफाबेट्स कट किया है ना उसको सपोर्ट किस से में लगा सो उसके लिए मैंने एक आइडिया किया यह जो गोल्लेक्स वाली पैन में इस तरह से स्ट्रॉ टाइप नहीं आता कुछ तो वो मैंने लगा लिया और इसको सूखने का टायम देके फि मैंने टोटल 24 ग्लुट ड्रॉप्स आता है एक शीट में ट्वैल आता है सो टू इंटु ट्वैल इक्वल इक्वल तो 24 इस तरह से इसको में पिल करना है जस्ट अपलाई का देना है तो इससे क्या होगा कि अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दू कि वाल पर हम लगाए है तो मैंने क्या किया कि यहां पर एक रबर लगा लिया वाव वाव वाट ओ नाइस आइडिया तो मतलब यह कुछ मस्त ही एफेक्ट दे रहा है उसके ओपर मैंने रिया वाला डिया में लगाया एड़ तो मैं डेकोरेट करने वाली हूं ड्रसिंग टेबल को जिसके लिए म मैंने सारी चीज़े ने निकाली है वो तो मुझे ने थोड़ा सा उसका बार से लुक चेंज करना था तो मैं अभी क्लीन कर रहे हूं और फिर मैं कुछ डिफरेंट लुक दोंगी उसको तो अभी मैं घिस्ती जा रहे हूं गिस्ती जा रहे हूं ओ मैं कितना घिस्ती क्लीन क कर रहे हूं okay so now it's time to decorate dressing table with fairy lights so मैंने उसमें भी glue drops का use किया है और उसी से डेकोरेट किया है I mean उसी से paste किया है और यह जो fairy light है ना उसकी length इतनी ज्यादा नहीं थी so थोड़ी कम length में मैं कर पाई डेकोरेट and अब मैंने शोकेस के अंदर fairy lights decorate कर लिए अब थोड़ा सा इसको चेंज कर लिया and बाहर का लुक चेंज होगी अर्सिंग टेबल का तन मैंने flowers पर भी fairy lights लगा ली अब यह बहुत छोटी थी लेंद में तो मैंने शुचा flowers पर लगाता है and मेरा रूम अब makeover हो गया है so finally पूरे रूम का makeover हो गया है and आपको पता अभी कितने बज रहे है अभी रात के एक बज रहे है yes तो मतलब मैं सोच रहे थी कि मैं सुबह करूंगी फिर मैंने सुचा नहीं नहीं एक साथ complete करके फिर ही सोती हूँ so अभी finally मेरा रूम का makeover complete हो गया है and especially तो जो सारे paintings है तिन उसको बनाने में बहुत ज्यादा ही time लगा so अब मैं आपको दे देती हूँ रूम की टूर स्टार्ट करता है यहां से तो I think मैंना आपको यह कहा था कि यह रबर यहां पर क्यू लगाया है actually इसलिए लगाया है because hole करते करते न वाल की थोड़ी सी पपड़ी निकल गई थी so उसको डखने के लिए लगाया है और यह hanging वाला न बहुत क्यूट है जो पहले भी था and अभी भी लगाया है यहां पर मैंने आ रहा है वाई यह वो डियाइवाई किया because मुझे डियाइवे करना बहुत पसंद है and मैं सोच रहे थी कि मेरे रूम में कुछ खास डियाइवाई है नहीं कुछ खास क्या कुछ भी डियाइवाई नहीं था मेरे रूम में तो मैंने सुझा कि आज तो रूम डेकोर वाला डियाइवाइ तो करते ही है मतलब इस तरह से मैंने ज़ाज किया वो और आप लोग भी बोल रहे थे कि कुछ डियाइवाइ करो रूम के लिए है तो मैंने फाइनली कर लिया है और यहां पर मैंने फैरी लाइट्स लगाई और यह वाली पैरी लाइट यही सोच रहे हो ना कि इसके लाइट अच्छे से क्यों नहीं आ रही है एक्चुली वो थोड़ी से डल हो गई है बट इसका कलर कॉमिनेशन बहुत अच्छा है अब चलिए चलते है इस साइड सो यहां पर यह मेरा साइड डेस्क जिसके उपर म अब यही सोच रहे हो ना किस फोटो फ्रेम के अंदर एक क्यूट क्यूट प्यारी से बच्छी कॉन है वो मैं ही हूँ अब यहां पर एस उच्छल मेरी पानी की बॉटल एंड यह एक छोटा सा फ्रूट वाला सिलिकॉन कोस्टर है अब यह आ गया मेरा सबसे प्यारा एंड क्यूट सा डियावाई कॉर्णर सो यह है मेरी स्टोरेज केबिनेट जिसके उपर मैंने यह सब चीज़े रखी हुई है सो बिजिकली यह सारी है सिलिकॉन की प्लेसमेंट्स यह है बहुत प्रिटी सी डाइरी यहां पर तो एकदम छोटे-छोटे की चेंज है यह साइकल है इसको यह टैडी बैड चला रहा है तन मू करता है यहां पर यह बेजिकली वो क्लिप वाला है तो मैंने इसको इस तरह से यूज करने का आइडिया सोचा अब यहां पर यह तिन क्लिप्स बच रही थी तो मैंने सोचा कि यहां पर क्यों ना मैं कीचेंज लगा लूँ अब यह तीनों मेरे ड्राइंग्स है या फिर आप कह सकते हो यह तीन मेरे डियाइवाइ फ्रेम्स है फ्रेम्स इसलिए बिकॉज मने यहां पर ऐसे थिक सी बॉर्डर करने की ट्राइब की है बट एक्चली हुआ यह कि मैंने जो ब्लैक्षीट यूज की वह इतने थिक नहीं थी ज लगता था कि कुछ डियाइवाइ मिसिंग है सुवने इसमेना इसे इंस्पिरेशनल कोर्स लिखे मोटिवेशनल कोर्स लिखे और हां अब मुझे भी आप लोगों की तरह यह लग रहा है कि मेरा रूम भी डियाइवाइवाइवाइवाइसे बढ़ा हुआ है और यह है मेरी डेली डायरी अब आप सोचेगे कि यह डायरी में तो मैं पहले लिखती थी लिखती थी पुराने घर में बट वो इतना में मदब कंसिस्टन लिख पाई थी तो अभी बहुत सारा पेजिस इसके बचे हैं सो मैंने सोचा कि इसको नहीं यूज करने से अच्छा है कि मैं इसमें कंटिन्यू करूं पेजिस विस नाव इसलिए और जैसे कि आपको बता है कि मैंने पास थ्री टू फोर मन्थ से अपने डेली डाय और यह पिंक प्रिटी प्रिटी वैनिटी एंड इसके और इसके अर्गनाइजेशन में भी थोड़े बहुत चेंजिस किया है एंड अपकोर्स फैरी लाइट्स लगाई है मुझे ने रूम में इस तरह से चोटी चोटी लाइट्स बहुत पसंद हैं सो अब आते हैं मेरे ए इस तरह से कुछ अज़स्ट कर लिया मैं यहां पर और बाकी तो आप लोगों को ने देखा हुआ है एक ब्लॉग में मैं आपके साथ यह शेयर किया था तो मैंने आपको पूरी रूम की तूर तो दे दी बड़ अभी एक साइड मिसिंग है तो उसकी तूर दे देती हूं व इसके पहले बॉल फेबर था वो पुराना लग रहा था डर्टी हो गया था सो मैंने यह फिर से चेंज कर लिया एंड यहां पर मिकी अन मिनी है वैसे यह न मल्टी पर बस टेबल है तो इसको मैं कहीं पर भी यूज कर सकती हूं तो कैसा लगा आपको यह मेरा डियाइवाइ रूम डेकर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में यानि कि कल थेंक्स पॉर वाचिंग बाई